UP Yoddhas वो टीम जो अपनी बेहतरीन डिफेंस, कोर डिफेंस के लिए जानी जाती है, नंबर एक। नंबर दो, अपने बेहतरीन रेडर्स के लिए भी जानी जाती है और उनके दो बेहतरीन रेडर तो मेरे साथ खड़े ही हैं। Vijay Malik जो दबंग दिल्ली के कैप्टन भी रहे हैं, वहां टाइटल भी जीता। और देखिए, अगर आपका नाम, आपका सरनेम हुड्डा है, आप क्रिकेट खेलें या कबड्डी खेलें तो लोग आपको प्यार करते हैं। और अगर आपका सरनेम गिल है तो भी आप क्रिकेट खेलें और कबड्डी खेलें तो भी आपको प्यार मिलता है। Surinder Gill, विजय, बहुत बहुत स्वागत भाइयों आप दोनों का। एक लेफ्ट रेडर हैं, एक राइट रेडर हैं, ये भी एक कॉम्बिनेशन है। विजय भाई allrounder भी हैं और ट्रॉफीज भी जीती हुई हैं। सुरिंदर भाई, आ, मैं कोच साहब से भी पूछ रहा था, एक दो बार हमारी मुलाकात भी हुई थी। आ, आप बचपन से ही थोड़ा शर्मीले हो, बोलते कम हो <laughs> कि जितनी जान है वो सिर्फ मैट पे लगा देते हो?
नहीं, मतलब बोलता तो कम ही हूँ मैं।
बस उन्होंने बता दिया बोलता कम ही हूँ, ये मुद्दे की बात खत्म हो गई। लेकिन मैं ना अक्सर एक बात कहता हूँ सुरेंद्र भाई कि UP की ऐसी टीम है जो एक परिवार बन जाता है। आप जब से आए हो UP में खेल रहे हो, लगातार खेल रहे हो, किसी और टीम में गए नहीं, तो टीम के प्यार का माहौल है कि आप कहीं और नहीं गए, या UP का खाना ज़्यादा अच्छा लगता है आपको?
नहीं, दोनों चीज़ें हैं कि माहौल भी बढ़िया और खाना भी अच्छा लगता है, तो इसलिए किसी और टीम में जाने का मन ही नहीं है।
और एक बात है कि जब Pardeep नहीं आए थे इस टीम में तो आप टीम के सबसे बड़े रेडर थे, आपने बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी है, आपकी कई सुपर रेड तो मुझे अभी तक याद है, वो लंबा सा एस्केप करके पॉइंट लेके आते थे। उसके बाद Pardeep भी आ गए, अब Pardeep प्रो कबड्डी के सबसे बड़ा रेडर है। उनके आने के बाद एडजस्टमेंट कैसे हुई रेडिंग में?
एडजस्टमेंट तो वही है कि कुछ प्रेशर था पहले ज़्यादा था, लेकिन Pardeep भाई के आने के बाद वो कम हो गया, क्योंकि सीनियर वो हैं तो वो अब ज़्यादा प्रेशर उन पे है, मुझ पर इतना ज़्यादा नहीं है।
और अगर सीनियरिटी की मैं बात करूं तो विजय भाई भी अब टीम के सबसे सीनियर प्लेयर्स में से एक हैं। विजय, आप तो दिल्ली के कैप्टन भी रहे हो, तो उस सीनियरिटी का फ़ायदा अब UP योद्धास में कैसे आप उठाओगे?
यही है, सभी प्लेयर इक्वल हैं, ज़्यादा सीनियर जूनियर तो नहीं है, थोड़ा है सीनियर लेकिन इतना नहीं मायने रखता। सभी एक साथ खेलते हैं, एक साथ प्रैक्टिस करते हैं, तो सभी बराबर ही रहते हैं यहाँ पर। और उस चीज़ का बेनिफिट तो मिलेगा जब सभी प्लेयर इक्वल हैं, तो उस चीज़ का अलग ही बेनिफिट होता है।
पर एक बेनिफिट आपके पास है जो इस टीम में सिर्फ Pardeep के पास है, वो है प्रो कबड्डी की ट्रॉफी जीतने का। और दबंग दिल्ली बड़ा अच्छा खेली थी पटना के साथ, क्या ज़बरदस्त फाइनल हुआ था। तो उस बेनिफिट का फ़ायदा यहाँ UP को कैसे मिलने वाला है कि आपको अब ट्रॉफी जीतनी आती है?
यही जैसे Pardeep भाई और मैं UP योद्धा ने भी पहले क्वालिफाई किया, हर बार UP योद्धा क्वालिफाई करती है, लेकिन जैसे हम फाइनल मैच खेले हैं काफ़ी बार, Pardeep भी खेला मैं भी, तो एक वो सबसे बड़ा मैच होता है फाइनल मैच, उस चीज़ का प्रेशर अलग होता है, माहौल अलग होता है, उस चीज़ में मतलब इतना वो होता है कि पता ही नहीं चलता प्लेयर को इंजरी है या कुछ है, उस चीज़ का माहौल अलग है, उस चीज़ का एक उस चीज़ को महसूस करना एक अलग माहौल है, तो उसका लगता है शायद कुछ बेनिफिट मिलेगा।
हम्म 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 big match player, big match pressure कोई भी हो, ये चीज़ें हमेशा उसमें काम आती हैं। और माहौल की बात जो विजय भाई ने की है, देख लो पिछले पीछे बड़ा बढ़िया जिम बना रखा है, एकदम माहौल माहौल सही रहता है। और सुरेंद्र, आपको जब मैं देखता हूँ ना तो मुझे वो जैसे अपने हमारे गांव घरों में होता है ना कि दिवाली की सफाइयाँ होती हैं, वो अटैची बहुत ऊपर रखे होते हैं, अपने घर के सबसे ऊपर वाले अटैची आप ही निकालते हो क्या? क्योंकि हाइट बड़ी अच्छी है आपकी।
नहीं, ये बात तो सभी बोलते हैं।
और इसका फ़ायदा कैसे मिलता है कबड्डी में? जैसे जो लोग नए फ़ैन हैं, जो लंबे कद के रेडर होते हैं, उनका क्या फ़ायदा? आपका Pardeep के ऊपर से क्या एडवांटेज है?
एडवांटेज ये है कि हाइट का फ़ायदा है, क्योंकि मेरी रीच ज़्यादा खुलती है Pardeep भाई से, उनकी हाइट थोड़ी कम है मुझसे, तो रीच का ज़्यादा फ़ायदा मिलता है हाइट का, मेन तो यही फ़ायदा बस।
जी। हम्म हाँ, और एक तो रीच का एडवांटेज हो गया, बड़ा अच्छा आप हैंड टच करके अंदर आते हो, डीप जाते हो। उसके अलावा कौन से स्किल हैं जो आपको बड़े अच्छे लगते हैं एग्जीक्यूट करने, कोर्ट पे दिखाने?
कोर्ट भी दिखाना तो मेन तो हैंड टच ही है मेरा, और लेकिन मेन स्किल तो यही है हैंड टच का। हैंड टच Pardeep भाई से कुछ ही का थोड़ी बहुत डुबकी लगती है कभी कभी, वो भी कभी कभी लगती है, डेली मतलब बहुत कम ही लगती है, क्योंकि हाइट मेरी इतनी ज़्यादा डुबकी लग नहीं पाती है।
हम्म हम्म
तो मेन तो मेरा यही है हैंड टच का, टर्न।
हम्म और इसके अलावा कुछ जैसे कई प्लेयर होते हैं, जैसे Pardeep शुरू में बोनस नहीं करते थे, बाद में बोनस उन्होंने काफ़ी करने शुरू किए, ऐसी कोई और चीज़ है जो इस बार आप स्पेशल करने वाले हो?
हाँ, क्योंकि एक तो मेरा जंप बहुत कम है, मतलब कोई भी लंबी हाइट का रेडर होता है उसका जंप कम ही मिलता है, और डिफेंस वाले भी ज़्यादातर लंबी हाइट वाले रेडर को नीचे टैकल करने की ज़्यादा सोचते हैं, डाई लगाते हैं, तो उसी चीज़ का बचाव करते हैं कि प्रैक्टिस अलग से करता हूँ मैं।
हम्म और जब मैं UP Yoddhas की टीम देखता हूँ ना, सुमित, नितेश, कवर्स पे चलो अब नए नए कॉम्बिनेशन बनेंगे, लेकिन अब विजय भाई मान सकते हैं कि टीम के पास पांच defender हैं और तीन रेडर हैं, ये सात नहीं आठ प्लेयरों की टीम है, क्योंकि आप तो allrounder हो।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो आपको अगर चॉइस मिले, अगर कोच साहब कहें कि लेफ्ट कॉर्नर या राइट के कॉर्नर खेलो, तो आप वहां जाओगे कि इन पे सेकंड मैन पे खड़े होगे?
नहीं, जो टीम की डिमांड होगी मैं वही काम करूँगा।
हम्म
डिफेंस में होगी तो डिफेंस में, ऑफेंस में होगी तो ऑफेंस में।
ठीक है, यही बेनिफिट होता है allrounder प्लेयर का कि आप दोनों तरह से मैच जितवा सकते हो। और इससे पहले आप दिल्ली में थे, हुड्डा साहब के साथ आपने दो सीज़न खेले हैं, अब आप UP में आ गए हो, तीन सीज़न करेक्ट, सीनियरिटी बड़ी हो गई।
तीन सीजन होता सब
तो जब टीम चेंज होती है विजय भाई, नए कोच, बिल्कुल नए वाले साथी प्लेयर, तो आप खुद कैसे एडजस्ट करते हो अपने आप को?
तो एडजस्ट का यही है, पहले माहौल देखना पड़ता कुछ दिन, कैसा माहौल है, मैनेजमेंट कैसी है, टीम कैसे है, क्या सोचते हैं, किस तरह रखना चाहते हैं। तो उसी तरह मुझे बहुत अच्छा लग रहा है UP योद्धा में आके।
हम्म
यहाँ सबसे अच्छी बात मुझे माहौल इतना अच्छा मिला जो कि बेस्ट है, और कोचेज उससे भी बेस्ट हैं, तो मुझे ज़्यादा कंफर्ट लगता है यहाँ पर भी। मतलब यही लगता है कि दिल्ली में ही, मुझे ये नहीं लगता मेरी टीम चेंज हुई है।
देखो, अच्छा प्लेयर, बड़ा प्लेयर वही होता है जो हर तरह के माहौल में खुद को एडजस्ट करे, और कोचेस खुद विजय की बहुत तारीफ कर चुके हैं, आपने सुना ही है। तो कोचेस आपके बारे में भी यही कहते हैं कि सुरेंद्र हमारा बिल्कुल रहता चुप है लेकिन काम पूरा करता है। कोचेस के साथ एडजस्टमेंट सुरेंद्र भाई एक प्लेयर के लिए किस तरह से काम आती है आपके?
कोच के साथ एडजस्टमेंट बहुत काम आती है, क्योंकि प्रैक्टिस में कोच साहब हैं जो मतलब देखते हैं कि मतलब क्या मिस्टेक इसकी, इसका वीक पॉइंट कहाँ, स्ट्रॉन्ग पॉइंट कहाँ है।
हम्म हम्म
तो मतलब जितनी ज़्यादा हम कोच साहब के साथ कंफर्टेबल होंगे उतना अच्छा हमें बता पाएंगे कि तेरा वीक पॉइंट यहाँ पे, यहाँ तुझे ज़्यादा पॉइंट मिलेंगे, यहाँ से तुझे थोड़ा बचाव करना है, तेरी ज़्यादा कैच होती हैं।
हम्म हम्म।
तो कोच के साथ बढ़िया होना चाहिए।
और टॉकिंग अबाउट, जैसे हम दिल्ली की बात कर रहे थे विजय, तो दिल्ली के मतलब लोग कह रहे थे कि इनको तो ग्रेटर कैलाश में घर ले दो, अब तो पूरे दिल्ली वाले बन गए हैं। तो जब इस बार दिल्ली में मैं दिल्ली के साथ आपका मैच होगा तो कुछ इमोशन अलग तरह के निकलेंगे कि यार ये तो हमारी टीम थी, हालांकि बदल गई अभी, लेकिन नवीन अभी वही है, आशु वही है, मंजीत वही है।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। कबड्डी देखो गेम ऐसा है, अगर दूसरे कोर्ट में अगर ब्रदर भी खड़ा है तो ये मान लो कि वो फिलहाल मैच के लिए दुश्मन है। अगर मैच तब तक चलता है तब तक ये अपोजिट साइड है, तो मान लो कि हमारा दुश्मन है।
हम्म
वैसे दुश्मन का मतलब वो नहीं कि उसको इंजरी करना या और उससे कुछ बैर विरोध निकालना, लेकिन हाँ उनको हराना है, खुद को विन करना है, और मैच खत्म होने के बाद सभी भाई भाई हैं।
हम्म हम्म हराना है वो तो हम देखते हैं, तब जफियाँ डालते हैं कोच, दूसरे कोच के पैर छूते हैं।
हाँ जी।
पर अब चूंकि नवीन वहाँ आपका जूनियर था, बड़ा प्लेयर है, सर्विसेज में बड़ा अच्छा खेले, एशियन गेम का सेमीफाइनल उसने जितवाया, ये मान के चलें अब आपके खिलाफ नवीन को पॉइंट नहीं मिलेंगे क्योंकि आपको तो सब पता है उस नवीन के बारे में।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं। कबड्डी में सबको सबका पता है, जो उस टाइम पे जिसकी बेस्ट मूवमेंट होगा, जिसकी बेस्ट टेक्निक होगी, वही काम करेगी और वही पॉइंट ले जाएगा।
जी।
अगर नवीन ने मेरे से पहले अच्छी टेक्निक कर दी तो नवीन का पॉइंट है, अगर मैंने उसकी टेक्निक पर अच्छा काम किया तो पॉइंट मेरा है।
हम्म हम्म अच्छा, टेक्निक के हिसाब से आप surinder gill को बेटर रेट करते हो कि प्रदीप नरवाल को?
दोनों बेस्ट हैं, दोनों ने करके दिखाया, दोनों ने साबित किया कि हम बेस्ट हैं, तो ये दोनों बेस्ट हैं।
दोनों बेस्ट हैं। हम्म हम्म एक चीज़ सुरेंद्र, मैंने जब UP की टीम का एक अलग से वीडियो बनाया था स्वॉस एनालिसिस में, एक मैंने कही थी कि अपॉर्चुनिटी surinder gill के लिए ये है कि अब सुपरस्टार बन के दिखा जाएं। surinder gill स्टार हैं, इन्होंने मतलब मैं खुद बोलता हूं कि <clears throat> चूंकि प्रदीप के साथ खेलते हैं तो सबका ध्यान प्रदीप पे चला जाता है, बट surinder gill ने अकेले ने जितने मैचेस जितवाए और फंसे हुए मैच जितवाए हैं, वो इनको एक सुपरस्टार बनाता है। तो इस बार आप अपने लिए कुछ सोच के चल रहे हो कि यार इस बार मैं 250 पॉइंट लेके आऊँगा, अगली बार तो मैं ऑक्शन में जाके कुछ दो ढाई करोड़ का मुझे पैसा चाहिए, तो एक टारगेट रखते हैं ना हर खिलाड़ी अपने लिए।
नहीं, पॉइंट का तो ऐसा कोई टारगेट नहीं है। टारगेट तो फिलहाल यही है कि जो फाइनल मैच का प्रेशर कैसा होता है वो देखना है, क्योंकि अभी तक नहीं पहुंच पाए ना हम।
हाँ, वो वो एक चीज़ है, वो विजय को पता है, वो Pardeep को पता है, क्योंकि हर प्लेयर वही चाहता है कि फाइनल खेलें। और फाइनल से पहले विजय, जैसे आपकी पूरी एकेडमी मैंने घूमी, जिम है, मैट है, तीन महीने की तो लीग है, फिर उससे एक महीना पहले कैंप है, तो चार चार महीने घर से दूर रहना में थोड़ा दिक्कत आती है।
दिक्कत तो नहीं, जो ये टीम है यहाँ का माहौल अगर आप देखोगे तो फैमिली जैसा ही है।
हम्म।
मतलब माता पिता हमारे कोच हैं और ये जो है भाई बहन अब सभी दोस्त हैं, तो फैमिली जैसा ही माहौल है अभी तो।
<laughs> और छोटे भाई बहन भी हैं तो एकेडमी भी है।
बिल्कुल बिल्कुल फैमिली जैसा ही माहौल है, इतनी कुछ आती नहीं और थोड़ी बहुत तो बात करते रहते फ़ोन पे, तो हो जाता एडजस्ट।
<laughs> हाँ हाँ। तो प्लेयर्स ने एडजस्ट कर लिया है, विजय ने नई टीम में एडजस्ट कर लिया है, सुरेंद्र कह रहे हैं कि मैं इस बार फाइनल में एडजस्ट करके दिखाऊंगा आपको। बहुत बहुत thank you Surinder, Vijay, आपको नई टीम के साथ और आपको अपनी फेवरेट टीम के साथ बहुत बहुत ऑल द बेस्ट, और उम्मीद करते हैं कि आपके जो
Thank you sir, thank you.
Thanks.
टारगेट हैं दोनों के पूरे हों, टीम फाइनल में जाए। अगले एपिसोड में दो और बेहतरीन प्लेयर्स के साथ, UP Yoddhas के प्लेयर्स के साथ बात करेंगे। Thank you.